हेलो एवरीवन,
हेलो एवरीवन।
आज के इस video में हम आपके लिए लेकर आए हैं class 2 hindi का पार्ट 3, जिसका नाम है हँसी खो गई। और दोस्तों, इस कहानी को पढ़ाने के पहले एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी कि मेरे इस video को प्लीज़ लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे SCBSE कीजिएगा। चलिए हमारा class 2 का हिंदी का पार्ट 3 हँसी खो गई शुरू करते हैं। ये कहानी है एक rohan नाम के लड़के की। ये rohan नाम का लड़का जो है, इसकी हँसी खो गई। तो देखते हैं इसकी हँसी कहाँ खोई, कैसे खोई और फिर मिली या नहीं मिली। चलिए मेरे साथ इस कहानी को पढ़ते हैं। चलिए, rohan जो है एक किताब पढ़ रहा था, एक पुस्तक पढ़ रहा था और उस पुस्तक में क्या पढ़ रहा था? वो चुटकुला पढ़ रहा था।
चुटकुला।
उसे वो चुटकुला पढ़ के बहुत ज़ोर से हँसी आई और वो हंसने लगा, हंसने लगा। देखिए आप फोटो में कितनी तेज़ तेज़ वो हंस रहा है कि हंस हंस के लोटपोट हो गया, कलाबाजियाँ खाने लगा, मतलब इधर उधर उलट पलट करने लगा। और जैसे ही वो कूदने लगा तो क्या हुआ, एकाएक वो बिस्तर से नीचे गिर गया, नीचे गिर गया और rohan रोने लगा। और रोते रोते उसने सामने एक शीशा रखा था, वहां देखा तो उसने क्या देखा कि उसकी हँसी कहीं चली गई। और वो सोचने लगा कि मेरी हँसी कहाँ चली गई, ये तो हमेशा मेरे मुंह पे रहती है। तो बस rohan फिर क्या था, rohan अपनी हँसी ढूंढने लगा कि हँसी कहाँ चली गई, हँसी कहाँ चली गई, हँसी कहाँ चली गई। तो सबसे पहले उसने अपनी हँसी को बिस्तर पर देखा, फिर उसने पलंग के नीचे भी देखा, लेकिन उसे हँसी तो नहीं मिली। उसने अलमारी में देखा, सामने एक मेज यानी टेबल रखी थी उस पे देखा, फिर शीशे में देखा, पर उसको हँसी तो मिल नहीं रही थी। उसका चेहरा तो उदास था। और जानते हैं उसके गालों पे कौन था? उसके गालों पे आंसू भी थे, पर हँसी नहीं थी चेहरे पे। फिर rohan ने सोचा, मैं ना पुस्तक पढ़ रहा था, किताब पढ़ रहा था, कहीं ऐसा ना हो मेरी हँसी उसी में रह गई हो। तो उसने पुस्तक के ऐसे पेजेस को टर्न कर करके देखा कि भाई मेरी हँसी जो है कहाँ है, तो उसमें भी नहीं मिली। फिर उसने सोचा चलो मैं कमरे के बाहर जाता हूँ, हो सकता है हँसी वहाँ गई हो। जब वो बाहर गया तो आंगन में देखा तो भी हँसी नहीं मिली। उसने अपने मम्मी पापा के कमरे में देखा तो भी उसे हँसी नहीं मिली। वो दादी के कमरे में जाके भी ढूंढने लगा तो दादी ने पूछा, rohan क्या ढूंढ रहे हो? तो भी rohan कुछ नहीं बोला और फिर बाहर आ गया रूम से। और फिर आंगन में एक अमरूद का पेड़ था। किस चीज़ का पेड़ था?
अमरूद का।
अमरूद यानी गुआवा। और उस पे ना तोते बैठे हुए थे। दिख रहे हैं आपको तोते बैठे हुए हैं?
हाँ, देख रहे हैं।
हम्म। और ये क्या खा रहे हैं? कच-, अमरूद, कच्चे अमरूद खा रहे हैं ये लोग,
अमरूद। क्योंकि वो जानवर है।
हाँ पक्षी हैं, है ना? तो वो पक्षी हैं, कच्चे अमरूद कुतर रहे हैं। तो rohan ने rohan उनसे रोज बात करता था, लेकिन आज rohan का मन उदास था तो उसने उनसे भी बात नहीं की, क्योंकि वो तो सिर्फ क्या ढूंढने में लगा था, अपनी हंसी ढूंढने में।
हँसी।
फिर rohan सोचने लगा, कहने लगा, मम्मा कहाँ है, माँ कहाँ है, वो मेरी हंसी अब ज़रूर ढूंढ देंगी। इतने में घंटी बजी और rohan ने दरवाज़ा खोला और सामने कौन खड़ा था? rohan की माँ।
माँ।
और rohan का उदासी चेहरा देख के माँ ने पूछा, मेरे बेटे को क्या हुआ, मेरा बेटा इतना उदास क्यों है? तो rohan मम्मी के गले लग गया, लिपट गया और माँ को बोला, माँ मैं बिस्तर से गिर गया था और मेरी हंसी पता नहीं कहाँ चली गई। तो माँ ने क्या करा, rohan को गोद में लिया, उठा लिया, उसे खूब प्यार किया गले से लगा के। rohan को बहुत अच्छा लगा और वो स्माइल करने लगा, यानी मुस्कुराने लगा। फिर उसकी माँ ने कहा, अब तुम शीशे में देखो, तुम्हारी प्यारी सी हंसी लौट आई है। और उन्होंने rohan को गुदगुदी भी की और rohan खूब हंस रहा था और बोला, मिल गई, मिल गई, मेरी हंसी मिल गई माँ। तो rohan की हंसी वापस मिल गई, है ना। चलिए, पसंद आई कहानी तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.